मांसून बारिष से जहां एक तरफ किसानों को फाइदा भी हुआ तो वहीं दूसरी तरफ किसानों को नुक्सान भी हुआ बतादें कि इस बारिस में जो है जो केला के खेती किये हैं जो गन्ना किये हैं जो धान की रोपनी करने वाले हैं उन किसानों को तो फाइदा हुआ लेकिन जो हारा सब्जी के खेती किये हैं उन्हें जो है का फेड़नों क्सान हुआ आज इसी का देन है कि जो हारा सब्जी है वो आस्मान चुरा है नमस्कार पराम आप देख रहे हैं निवश्वाइन 24 मैं सोनु कुमार गुपता कुसी नगर इस वक्त हम मौजूद हैं एक ऐसे गाउं में जहां पे इस गाउं के जो लोग हैं वो अधिकांस जो है वो खेती करते हैं हारा सब्जी जो है सबसेदा इस ग आतरा सब्सक्राइब में हम मौजूद हैं यहां के जो किसान है वह मेरे साथ मौजूद है यो मैं जिस तरह से खुसी होना चाहिए उस तरह सब्खेती की penetrate सब्सक्राइए है आपको नुक्सान हुआ है साटा सब्सक्राइए का जिसे मार्केट में रेट भी ज़्यादा हो गया हम लोगों को नक्सान अब इसके निफ्टी की थे खराब हो गया है और इचला फल नहीं दे रहा है तो कितना नक्सान मतलूद बहुत जादा नक्सान होगा ये कहने लाइक थोड़ो है। हम लोगों कमर टूट गया है। टमाटर की भी आप खेती हुआ था टमाटर भी सब खतम हो गया। मतलब बारिश से जो है सबसे ज़्यादा मतलब जो है आप लोगों कोई नुक्सान हुआ है मर्चा आज तक नहीं फॉल दिया इतना ज्यादा धूपता फॉले नहीं दिया इज बारिश हो गया तर खत्म हो रहा अच्छा आये मर्चा और टमाटर यही दो ऐसा चीज है जो सब प्रांचुरएं और ब्यामारे साथ जो किसान है उनसे जान लेत हैं वह किसी डिया और प्रभाएं तो किसी के खिटि की हैं . जब किसान जो है एक तरब वारिस के लिए जो है वो तरस रहे थे कि बारिस हो बारिस हो जिससे जो है वो खेतों में जो है वो धान रुपाई कर सके धान के लिए तो काफी लाबदायक बारिस हुआ है लेकिन सब्जी के लिए थोड़ा नुक्सान देव है चाहिए जो बारिस हुआ है इससे मतलब कितना जो है मतलब दिक्कत हो रहा है आप लोके दिक्कत का दिक्कत तो सहनाई है सब्जी के लिए दिक्कत है धान के लिए गन्ना के लिए केला के लिए बहुत अच्छा है मका के लिए अच्छा है लेकिन आप लोके लिए हाँ जो सब इधर भारिष के चलते इसलिए मांगाई चरम सीमा पर है देख पारहे हैं जो किसान है उनका यहीं कहना है कि जो बारिष हुआ है उससे हम लोग को काफी नुकसान है जो टमाटर की खेती हुआ था वो भी नुकसान हो गया और मिर्चा का खेती किये थे लो उसका भी नुकसान हो गया जिसके होजा से आज बजारों में जो है वो महंगाई जो है चरम सिमा पे अगर आप बजारों में वह को स्वाय नाम है हुआ राजेश्कुस्वाह किसान नहीं किसे करेकर गठीक है करेली मक्कषा है गणार अप्नेकट मुठ cathcast canines देर्मीет azafb आ लेकिन उसमें तरहलत साथ उसमें ईस्समें तो खेद से पांच खेत खेत से उठता था आज की एगर बात करें तो वो समाटर सौ से उपर क्या कारण है इतना अब वो सिज्ड़न उसका चला गया इस शेत्रम कहीं टमाटर है नहीं और बारिष नहीं हुए नुकसाण तो यह तो बैजार में देख रहा है वह कहां से वह कहीं दूर से लोकल में नहीं नहीं है है सबसे बड़ी बाठ राजेश को स्वाजी ने बлив जीसा कि जहां पर म लेकिन अगर यहां पर आज करें तो यहां पर दूर दूर तक कहीं भी जो है तो आपको दिखाई नहीं देगे जहां भी दिखाई देंगे देख सकते हैं माका का करयला है यहां पर यही चीजे चारपान जो सब्जी है वह बचा हुए वह भी बारिश कोजे से उन्हें भी नुकसान हो रहा है तो इसलिए कहीं न कहीं यह अगर यहां पर टमाटर के खेती मिर्चा की खेती हुआ है इस साल मर्चे में फल नहीं आया और सब कुछ को खतब गया है पंचुगा हवा जो चली है लगतार दस दिन उसी में सब कुछ जो है जुलस गया है कि अधर निपले तक पछुगा हवा बहुत तीज चल लही थी जब पाहले मतलब जो हवा था वो स ली गई जिसके वज़े से उसमें मर्चा करेट खेट से 15-20 रुपया उठता था आज की तारिक में वही 100 रुपया उठ रहा है मंडी में सबसे बड़ी महंगाई का यही देन है कि बाई जो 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 च्छेट करता था इसमें वह भी 90 रुपया बेंच लेता सबसे बड़ी महंगाई का यही देन है कि बाई जो जो च्छेटर में जो हारा सबजी जो निकलता है जिसमें मिर्चा और टमाटर तो सबसे महतपूर्ण है लेकिन च्छेटर में जो है यहां पर नहीं दिखाई देरा जिसको बाहर से जो समान आ रहा है वो महंगाई का जो है म चमक होनी चाहिए वो उस तरह से चमक नहीं है आप भी वीडियो देखिए और वीडियो देखके जो है कमेंट बक्स में जरूर बताईएगा देखते रही है आप नुज पॉइंट 24 मैं सोनु कुमार गुपता कुसी नगर